ये है Allium cepa थर्टी। ये होम्योपैथी में बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज़ होने वाली दवा है। ज़ुकाम के केस में ये प्याज से बनी दवा है। इसकी कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम ये है कि पेशेंट में दो चीज़ें होनी चाहिए, एक आँखों और आँख और नाक से दोनों से ही पानी बहुत ज़्यादा अगर आए और यह हज़ला अगर आपको हुआ है तो बहुत इफ़ेक्टिव है और ये पानी जो रहती है वो एक्रिड नेचर की रहती है। दोनों ही आँखों और नाक से जो भी पानी आता है वो एक्रिड नेचर का होगा। जैसे पानी थोड़ा अगर आपके आँखों से या नाकों से जैसे स्किन के कांटेक्ट में आएगा तो ईचिंग माने खुजली होगी, स्टार्ट हो जाएगी। बच्चों में, बच्चे को अगर ये होगा तो बच्चे आँखें और नाक मीचते हुए आपके पास आएँगे और अगर बड़े हुए तो बड़े लोग खुजली को महसूस कर पाएँगे। तब ये Allium cepa बहुत ज़्यादा असरदार है। इसे दस बूंद तीन बार सुबह दोपहर शाम का काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट देता है अगर आप इसे एक चौथाई कप पानी में लें। ये आपको neuralgic pain में भी बहुत ज़्यादा आराम देती है। कहीं भी एम्प्यूटेशंस की प्रॉब्लम, अगर किसी का हाथ या पैर सर्जिकल करके एम्प्यूटेट किया गया हो तो उसके दर्द में भी ये बहुत राहत देती है। धन्यवाद।